नमस्ते बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ कि सब लोग स्वस्थ और मस्त है। अच्छी तरह आपकी पढ़ाई जारी है। चलिए बच्चों, आज हम लोग प्रत्यय सीखेंगे। प्रत्यय प्रत्यय हमें आठवीं कक्षा में, नवीं कक्षा में और दसवीं कक्षा में तीनों क्लासेस में बहुत उपयोगी है। और अगर हम अच्छी तरह समझ लेंगे तो हम अच्छी तरह लिख सकेंगे। ठीक है बच्चों, चलिए सीखेंगे। चलिए बच्चों, पहले प्रत्यय प्रत्यय प्रति प्लस आय। देखिए बच्चों, प्रत्यय में दो है, दो शब्द है, प्रति प्लस आय। प्रति में साथ में, बाद में। प्रति के अंतर्गत क्या क्या है बच्चों? साथ में, बाद में। आय के अंतर्गत क्या है बच्चों? चलने वाला। ठीक है बच्चों, हाँ। प्रत्यय में शब्दांश होता है बच्चों, पहला तो, दूसरा शब्द के बाद में लगाते हैं, तीसरा अर्ध में बदलाव लाते हैं। अगर आप ये तीनों पहचान लेंगे तो आपको मालूम हो जाएगा। पहले क्या होता है? शब्दांश होता है, शब्द के बाद में लगाते हैं, अर्ध में बदलाव आता है। ठीक है बच्चों, वे शब्दांश जो किसी शब्द के अंत में लगकर उस शब्द के अर्थ परिवर्तन ला देते हैं, उन्हें प्रत्यय कहते हैं। देखिए बच्चों, जो शब्द के अंत में लगकर वो शब्द के अर्थ को ही बदल देता है, परिवर्तन लाता है, उसे ప్రత్యయ कहते हैं. చూడండి పిల్లలు, ఏదైతే ఒక పదానికి వెనక అంతంలో ఎండ్లో యాడ్ అయ్యి ఒక పదాని యొక్క అర్థాన్ని మార్పు తెస్తుందో దాన్ని ప్రత్యయ అంటారు. అర్థమైందా? देखिए बच्चों, अब हम कुछ उदाहरण देखेंगे ताकि आपको पूरी तरह ये प्रत्यय समझ में आ सके। देखिए बच्चों, बिक प्लस आऊ, बिकाऊ।
बड़ा प्लस आई, बड़ाई। मिल प्लस आवट, मिलावट। ऐसे आप आप प्रत्यय को पहचान पा रहे बच्चों? ప్రత్యయని గుర్తించగలుగుతున్నారా? Do you recognise them? देखिए बच्चों, बिक प्लस आऊ, बिक बिका, बिका ऊ, ऊ आकर मिल गया है। बड़ा प्लस आई, बड़ाई। मिल प्लस आवट, मिलावट। इस तरह जो अंत में आकर मिलता है और उसका अर्थ में बदलाव लाता है उसे प्रत्यय कहते हैं। ठीक है बच्चों, प्रत्यय का अपना अर्थ नहीं होता और ना ही इनका कोई स्वतंत्र अस्तित्व होता है। प्रत्यय अविकारी शब्दांश होता है जो शब्दों के बाद में जोड़े जाते हैं। कभी-कभी प्रत्यय लगाने से अर्थ में कोई बदलाव नहीं होता है। प्रत्यय लगाने पर शब्द में संधि नहीं होती, बल्कि अंतिम वर्ण में मिलने वाले प्रत्यय में स्वर की मात्रा लग जाएगी, लेकिन व्यंजन होने पर वह यथावत रहता है। देखिए बच्चों, प्रत्यय का अपना अर्थ नहीं होता और ना ही इनका कोई स्वतंत्र अस्तित्व होता है। सिर्फ प्रत्यय अविकारी शब्द होता है जो शब्दों के बाद में जोड़े जाते हैं। अब हमने देखे थे ना बच्चों उदाहरण, उसी तरह कभी-कभी प्रत्यय लगाने से अर्थ में कोई बदलाव नहीं होता है, ज्यादा कोई बदलाव नहीं होता है। प्रत्यय लगाने पर शब्द में संधि नहीं होती, बल्कि अंतिम वर्ण में मिलने वाले प्रत्यय में स्वर की मात्रा लग जाएगी, लेकिन व्यंजन होने पर वह यथावत रहता है। समझ में आया बच्चों? आगे देखिए, प्रत्यय के दो भेद है बच्चों। पहला कृत प्रत्यय या कृदांत प्रत्यय, दूसरा तद्धित प्रत्यय, तद्धितांत प्रत्यय। कृदंत प्रत्यय में कृत प्लस अंत दो शब्दों का मेल है बच्चों। कृत प्रत्यय में धातु के अंत में जोड़ने वाले प्रत्यय, तद्धित प्रत्यय में संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण के अंत में जोड़ने वाला प्रत्यय है। ठीक है बच्चों, कृत प्रत्यय का परिभाषा देखिए बच्चों, कृत प्रत्यय क्या होता है ये देखिए बच्चों, वे प्रत्यय जो क्रिया या धातु के अंत में लगाकर एक नए शब्द बनते हैं उन्हें कृत प्रत्यय कहा जाता है। कृत प्रत्यय से मिलकर जो प्रत्यय बनते हैं उन्हें कृदंत प्रत्यय कहते हैं। ये प्रत्यय क्रिया और धातु को नया अर्थ देते हैं। कृत प्रत्यय के योग से संज्ञा और विशेषण भी बनाए जाते हैं, जैसे लिख प्लस अक, लेखक, धातु प्लस प्रत्यय। उदाहरण इस प्रकार है, लेख, पाठ, कु, गई, धाव, सहाय, पाल प्लस अक। अक मिलाने से क्या होता है बच्चों? देखिए, लेखक, पाठक, कारक, गायक, धावक, सहायक, पालक आदि। देखिए बच्चों, धातु प्लस प्रत्यय ये जोड़ने पर धातु यहाँ क्या है बच्चों? लेख, पाठ ऐसा। क्रू, गई, धाव, सहाय, पाल, ये सब धातु है। इसको प्रत्यय क्या जोड़ा गया है? अक। इससे क्या बन रहा है? लेखक, पाठक, कारक, गायक, धावक, सहायक, पालक ऐसा। अब समझ में आया बच्चों, धातु प्लस प्रत्यय, इससे क्या बनता है? कृत प्रत्यय। ठीक है बच्चों, अब और विस्तार से सीखेंगे बच्चों। देखिए, धातु क्रिया के मूल रूप। धातु क्या क्या आएंगे? चल, पी, खा, सो, जाग, खेल आदि। अब क्रिया के रूप में इसे क्या बोलेंगे बच्चों? चलना, पीना, खाना, सोना, जगना, खेलना आदि। तो अभी धातु क्रिया के मूल रूप आपको पता चल गया है ना? ठीक है।